नमस्कार दोस्तों RPSC only YouTube channel के इस डेली न्यूज एनालिसिस में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आइए दोस्तों, शुरुआत करते हैं ग्यारह अक्टूबर 2017 के डेली न्यूज़पेपर एनालिसिस की। सबसे पहले जो न्यूज़ है वो किशनगढ़ एयरपोर्ट को लेकर है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि किशनगढ़ एयरपोर्ट का संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है, तो वो अजमेर से है। और इसका उद्घाटन केंद्रीय उड्डयन मंत्री जयंत सिन्हा व माननीय माननीय मुख्यमंत्री साहिबा करेगी। तो ये हमें पता होना चाहिए। इसके अलावा राजस्थान में और कौन कौन से एयरपोर्ट है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। सबसे पहले जयपुर का सांगानेर एयरपोर्ट है, वो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। इसके अलावा जोधपुर एयरपोर्ट है तो वो, वो मेनली डोमेस्टिक व डिफेंस सर्विस के लिए यूज होता है। जैसलमेर एयरपोर्ट है तो वो भी डोमेस्टिक और डिफेंस सर्विसेज के लिए यूज होता है। इसके अलावा बीकानेर में नाल एयरपोर्ट है, वो भी डिफेंस सर्विस के लिए यूज होता है। और कोटा में एयरपोर्ट है, वो भी डोमेस्टिक सर्विसेज के लिए यूज होता है। और हाल ही में महाराणा प्रताप एयरपोर्ट का भी उद्घाटन किया गया था डबोक उदयपुर में, तो वो भी पता होना चाहिए, ये भी डोमेस्टिक सर्विसेज के लिए किया जाता है। तो इंटरनेशनल एयरपोर्ट तो राजस्थान में एक ही है, वो है जयपुर। अब आते हैं अगले न्यूज़ आर्टिकल की ओर, तो वो ए के ज्योति से रिलेटेड है। ए के ज्योति भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं और उन्होंने अभी कल कहा था कि गुजरात में जो चुनाव होंगे वो दिसंबर में ही होंगे, तो उस संबंध में उनका उल्लेख आया था, थोड़ा सा हमने इसके बारे में जान लिया। जो मुख्य चुनाव आयुक्त होता है उसका जो पद होता है वो संविधान के अनुच्छेद 324 के अनुसार उसमें प्रावधान किया गया है। इसके अलावा भारतीय संविधान में जो मूल रूप से एक ही मुख्य चुनाव आयुक्त होता था, लेकिन जब उन्नीस सौ उनानबे में वयस्क मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई, तो जो आ, कह सकते हैं वर्कलोड बढ़ गया था, तो उसको देखते हुए राष्ट्रपति महोदय ने दो अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति करने का भी फैसला लिया था। जो मुख्य चुनाव आयुक्त होता है और वो जो अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं उनकी शक्तियों में कोई विशेष अंतर नहीं होता, ठीक है। जो उसके पास शक्तियाँ होती है मुख्य चुनाव आयुक्त के पास, वही अन्य चुनाव आयुक्तों के पास होती हैं। और इनका जो कार्यकाल होता है चुनाव आयुक्त का, वो छः वर्ष या पैंसठ वर्ष जो भी पहले पूरे हो उस सीमा तक होता है। इसके अलावा इन्हें अगर समय सीमा से पहले भी हटाया जा सकता है, लेकिन इसके लिए वही प्रोसीजर अपनाना पड़ेगा जो उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाने के लिए अपनाया जाता है। तो ये कुछ फैक्ट है जो हमको पता होना चाहिए। इसके अलावा अगली जो न्यूज़ है वो शेख अलीम से संबंधित है। शेख अलीम को हाल ही में जो सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह की कम, दरगाह है अजमेर में, वहाँ एक कमेटी है दरगाह कमेटी जो उसका प्रबंधन करती है, तो उसका अध्यक्ष बनाया गया है और उस उनका पुनः ताजपोशी हुई है। यानी कहने का मतलब वर्तमान में भी वही अध्यक्ष थे और एक बार उन्हें फिर चुना गया है। क्योंकि एग्जाम में ऐसे पूछा जा सकता है कि जैसे कि निम्न में से सत्य कथन छाटिए, पहला कथन दे देंगे कि शेख सलीम सॉरी शेख अलीम को हाल ही में दरगाह कमेटी अजमेर का अध्यक्ष बनाया गया, आ, उनका निर्वाचन पहली बार हुआ है, तो इस पर दूसरा कथन गलत हो जाएगा। तो ये थोड़ी जो बारीक बारीक फैक्ट्स होते हैं, महीन फैक्ट्स, वो भी हमें पता होना चाहिए। इसके अलावा जो अगली न्यूज़ है वो काला जार से संबंधित है। काला जार है क्या? काला जार एक लिस्मेनिया नाम करके जीवाणु होता है, उससे ये बीमारी होती है और इस बीमारी के जो वाहक होते हैं वो मच्छर होते हैं, मॉस्किटो होते हैं, उसके द्वारा ये बीमारी फैलती है। काला जार बीमारी में क्या होता है कि एक बुखार आता है और जो शरीर होता है वो काला पड़ जाता है।
और ये जो बीमारी है विश्व के बहुत ही कम देशों में है, लेकिन दुर्भाग्यवश हमारे देश में ये बीमारी है। और इस बीमारी के उन्मूलन के लिए हमारे देश में तीन बार टारगेट रखे गए हैं। 2010 में रखा गया कि 2010 तक इसको समाप्त कर दिया जाएगा, लेकिन इसको समाप्त नहीं किया गया। 2015 रखा गया तो भी टारगेट अचीव नहीं कर पाए। अब 2017 रखा गया है तो भी उसको भी टारगेट अचीव नहीं कर पा रहे हैं। तो ये आलोचना की गई इसमें जो भी न्यूज़ आर्टिकल था, इसमें कहा गया है कि कालाजार का बीमारी का पता लगाना बहुत आसान है, क्योंकि इसके लक्षण बहुत सिंपल हैं। शरीर काला पड़ जाता है, क्लियरली आपको पता चल जाता है कि आपको कालाजार बुखार है, तो फिर इसका इलाज होना चाहिए। तो वही इस बीमारी का भी जो तोड़ नहीं हो पा रहा है, इसका कारण भी मॉस्किटो है, क्योंकि जब तक जो स्वच्छ भारत अभियान है वो सफल नहीं होगा तो फिर जो आप कह सकते हैं कि ऐसी बीमारियाँ कालाजार है, डेंगू है, मलेरिया है, चिकनगुनिया है, इनका इलाज थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। इसके अलावा अगली न्यूज़ है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नेशनल स्कूल ड्रामा से संबंधित है। नेशनल स्कूल ड्रामा नई दिल्ली में स्थित है और ये जो अपने अदाकारी से संबंधित विद्यालय हैं जहाँ आपको जो स्टेज प्रोग्राम होते हैं, रंगमंच, वहाँ पर अदाकारी सिखाई जाती है और नसीरुद्दीन शाह और अनुपम खेर वगैरह इसी स्कूल से निकले हुए हैं। तो इसमें जो छात्र संघ के इलेक्शन हुए उसमें महादेव सिंह लखावत इसके अध्यक्ष चुने गए। अब ये हमारे लिए न्यूज़ इंपॉर्टेंट यूँ है क्योंकि महादेव सिंह लखावत का संबंध राजस्थान के पाली डिस्ट्रिक्ट से है, और तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है महादेव सिंह लखावत जो एनसीडी के छात्र संघ इलेक्शन चुने गए हैं। अब बात करते हैं अगले न्यूज़ आर्टिकल की। तो इसमें सबसे पहले जो न्यूज़ है वो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आंदोलन से संबंधित है, सॉरी कार्यक्रम से संबंधित है, योजना से संबंधित है। तो सबसे पहले तो इसके बारे में जान लेते हैं। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत 22 जनवरी 2015 को हरियाणा के सोनीपत डिस्ट्रिक्ट से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई थी। और इसमें टारगेट रखा गया था कि जो लिंग चयन प्रक्रिया होती है, ठीक है, जो सोनोग्राफी वगैरह मशीन होती है, उस प्रक्रिया का उन्मूलन किया जाएगा और इसका मिसयूज ना हो उस पर रोकथाम लगाई जाएगी। इसके अलावा जो गर्ल्स होती हैं, महिलाएँ होती हैं, उनकी सुरक्षा व एजुकेशन पर भी फोकस किया जाएगा। इसके तहत ये किया गया, एक रणनीति बनाई गई कि जो निम्न लिंगानुपात वाले जिले हैं, जहाँ जो लिंगानुपात है, बाल लिंगानुपात है दो हज़ार एक ग्यारह के जनगणना के अनुसार वहाँ कम है, तो वहाँ पे विशेष फोकस किया जाएगा और उस लिंगानुपात को बढ़ाया जाएगा। तो इसके तहत राजस्थान के भी कुछ जिलों का चयन किया गया है। अब आपके लिए होमवर्क है कि आपको बताना है कि राजस्थान के कितने डिस्ट्रिक्ट का इस योजना के तहत चयन किया गया है। और भारत में तो एक सौ इकसठ जिलों में इसका शुरुआत की गई थी और अभी हाल ही में जनवरी जो छब्बीस जनवरी कार्यक्रम हुआ था उसमें राजस्थान के झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट को इस योजना के क्रियान्वयन हेतु बेहतरीन काम करने के लिए अवार्ड भी दिया गया था। तो ये हमारे लिए थोड़ा और फैक्ट हो गया। और ये जो योजना चलती है वो राजस्थान के भरतपुर, जैसलमेर, करौली, सवाई माधोपुर, झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट में चलती हैं, सीकर, जोधपुर, जयपुर, गंगानगर, हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट में चलती हैं, और भी डिस्ट्रिक्ट हैं। तो आपको कम से कम ये तो पता चल गया कि इतने डिस्ट्रिक्ट तो मिनिमम है ही। इसके अलावा आपके होमवर्क है। तो अब इस योजना का जो अभी इस न्यूज़ आर्टिकल में ये था कि झुंझुनू को बेशक क्रियान्वयन में अवार्ड मिला है, लेकिन फिर भी जैसे भरतपुर हैं, जैसलमेर हैं, करौली हैं, सवाई माधोपुर हैं व झुंझुनू हैं, इन डिस्ट्रिक्ट में इस योजना के लॉन्च करने के बावजूद, इसके अच्छे क्रियान्वयन होने के बावजूद इस योजना के बावजूद भी वहाँ जो लिंगानुपात होता है, ठीक है, और जो बच्चियाँ होती छोटी छोटी बच्चियाँ, उनकी जो जन्म दर है, औसत जन्म दर, उसमें कमी आई है। कहने का मतलब है ये योजना सही ढंग से इसको कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं कमी है, जिसके कारण ये सही ढंग से परफॉर्म नहीं कर पा रही है। हालाँकि सीकर, जोधपुर, जयपुर, गंगानगर, हनुमानगढ़ में इस योजना ने बेहतरीन काम किया और उसके बाद बच्चों की औसत उम्र में वृद्धि हुई है। ठीक है तो ये इस न्यूज़ आर्टिकल में यही था। अगला जो न्यूज़ आर्टिकल है, छोटा सा न्यूज़ है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, उसने जो 2018 के लिए भारत की अनुमानित, यानी अभी तो एस्टिमेट किया हुआ है, विकास दर का अनुमान घटा दिया है। कहने का मतलब है जितने भी वैश्विक संस्थान हैं वो इकोनॉमी जो भारत की आर्थिक वृद्धि दर का अनुमान वो घटा रहे हैं। इससे हमारे देश में जो एफडीआई वगैरह का निवेश प्रभावित हो सकता है, कि जो इन्वेस्टर्स होते हैं, जो फॉरेन इन्वेस्टर्स होते हैं, वो इन संस्थाओं पर को विश्वसनीय मानते हैं और अगर उन्हें ये संस्था ऐसे आंकड़ा जारी करती हैं कि भारत में अच्छा माहौल नहीं है तो फिर इन्वेस्टर्स नहीं आएँगे। और सरकार जो विनिवेश का सोच रही है, डिसइन्वेस्टमेंट का सोच रही है, उसमें भी दिक्कत आ सकती है, क्योंकि आप शेयर मार्केट में तो उतार दोगे लेकिन खरीदेगा कौन, या उसके भाव काफ़ी डाउन हो जाएँगे। जो अगली न्यूज़ है वो लिविंग will say संबंधित है। पहले ये जान लेते हैं कि लिविंग will होती क्या है। अगर कोई जीवित व्यक्ति अपनी एक ऐसी ऐसी वसीयत बना दे जिसमें वो कहें कि अगर मुझे कोई लाइलाज बीमारी हो जाए, उसका उल्लेख कर दे कि ये लाइलाज बीमारी हो जाए या मेरा शरीर इस इस स्थिति में आ जाए जब मैं मतलब हिल डुल ना सकूँ या जो भी वो अपनी कैटेगरी तय कर लेता है, तो जो मेरा शरीर है उसमें से जीवन रक्षक उपकरणों को हटा दिया जाए, यानी कि मुझे मरने के लिए छोड़ दिया जाए कि उस स्थिति में जीना नहीं चाहता, वो पहले से ही तय कर ले। मतलब जैसे कि आज मैं अगर बीस बाईस साल का हूँ तो मैं अभी तय कर लूँ और उसके बाद जब भी मेरी इस उम्र के बाद आप अपने आप ऐसा कर देना है। तो ये लिविंग will होता है। तो लिविंग will को लेकर एक याचिका सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई है। उसमें ये कहा गया है कि जो संविधान का अनुच्छेद 21 है, जिसमें जो कह सकते हैं जीवन का अधिकार है, और जीवन के अधिकार में डेथ विद डिग्निटी यानी सम्मान के साथ मरने का अधिकार भी है। हमने एक दो दिन पहले भी डिस्कस किया था कि जो मृत्युदंड की सज़ा है उसमें फांसी को हटाकर दूसरी की जाए, उस समय भी हमने ये डेथ विद डिग्निटी की बात कही थी। आनंदपाल वाले केस में भी डेथ विद डिग्निटी की बात हुई थी। तो ये है, तो जो आप कह सकते हैं लिविंग will की मांग की गई है। पहले थोड़ा सा ये जान लेते हैं इच्छा मृत्यु क्या होता है। एक्चुअली दोस्तों इच्छा मृत्यु वही है कि अगर कोई इंसान है वो जो मरने के कगार पर पहुँच जाता है और अगर वो इच्छा व्यक्त कर दे कि मतलब जो वो अपनी मौत स्वयं चुन ले कि तो वो इच्छा मृत्यु हो जाती है। तो ऐसा मतलब जो अरुणा शानबाग का एक केस था, बहुत फेमस केस था, ये बयालीस वर्षों तक लगभग कोमा कोमा में रही। उनको मतलब जो जीवित तो थी लेकिन एक तरह से कह सकते हैं मृत प्राय स्थिति में थी। तो फिर अरुण अरुणा शानबाग की मृत्यु भी हो गई थी बाद में। तो इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया दिया था कि अगर जो मेडिकल बोर्ड है वो सिफारिश कर देता है तो फिर जीवन रक्षक उपकरणों को हटाया जा सकता है। तो लेकिन अब इस याचिका में कहा गया है कि मेडिकल बोर्ड की अनुमति क्यों ले, या फिर जो मेडि मेडिकल बोर्ड के पास सिफारिश कब जाती है, जब जो जैसे कोई आ, ऐसा व्यक्ति है जो जीवन रक्षक उपकरणों पर है, वो तो अब कह नहीं सकता क्योंकि वो तो उसको तो होश ही नहीं है। उसके परिवारजन कहते हैं, फिर वो मेडिकल बोर्ड के पास जाता है और फिर अगर मेडिकल बोर्ड स्वीकृत कर देता है तो फिर उसे जो जीवन रक्षक उपकरण हटा दिए जाते हैं और उसकी मृत्यु हो जाती है। तो इस याचिका में कहा गया कि हम मेडिकल बोर्ड के पास क्यों जाए, हम परिवारजन के पास क्यों जाए, जो व्यक्ति हैं उसे ही ये चुनने का अधिकार होना चाहिए। अब उस स्थिति में तो वो चुन नहीं सकता, जब वो मृत प्राय स्थिति में होगा तो पहले ही वो अपनी वसीयत बना दे, इससे ये हो जाए। तो लेकिन सरकार ने जो अपने बचाव में कहा है, सरकार ने कहा कि भारतीय समाज और परिवेश तेज़ी से बदल रहा है। ठीक है, आजकल जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं उनको बोझ समझे जाने लगा है, क्योंकि जो लाइफ स्टाइल में परिवर्तन आया है उससे काफ़ी बोझ समझे जाने लगा है। मैंने सत्यमेव जयते में एक एपिसोड देखा था जो ओल्ड एज से संबंधित था, उसमें ये बताया गया था कि तमिलनाडु में तो एक स्थान है, वहाँ एक परंपरा है कि जैसे ही कोई व्यक्ति साठ साल से ऊपर का होता है उसका गला काट दिया जाता है या उसे जहरी जहरीला इंजेक्शन दिया जा दे दिया जाता है और ये काम उसके पुत्र पुत्री ही करते हैं। तो देख सकते हैं समाज में कितना तेज़ी से परिवेश आया है। इसके अलावा अब क्या हो गया है, जो बुजुर्ग लोग हैं उनकी औसत आयु भी बढ़ गई है। आज़ादी के समय तो तीस इकतीस साल के करीब जो व्यक्ति बूढ़ा हो जाता था उसकी मृत्यु हो, मतलब तीस इकतीस के करीब जो भारतीय की औसत उम्र होती हुआ करती थी, अब वो औसत उम्र अस्सी नब्बे वर्ष के करीब हो गई है। तो फिर होता क्या है कि तीन पीढ़ियाँ हो जाती है। कहने का मतलब अस्सी साल का एक कोई व्यक्ति है, साठ पचास के करीब उसका पुत्र हो जाएगा और बीस पच्चीस के करीब उसका पोता भी हो जाएगा। तो अब होता ये, पोता पोती कोई भी हो सकता है, <laughs> लैंगिक भेदभाव ना समझे। अब होता क्या है कि पचास साल का जो उसका, पचास साठ साल का जो उसका पुत्र होता है वो अपने अपने संसारिक जीवन में लग जाता है। अपने जो बेटी की शादी कह दो, बेटे की शादी कह दो, बेटे के एजुकेशन कह दो, बेटी के एजुकेशन कह दो, उसमें लग जाता है। तो फिर वो अपने बुजुर्गों की देखभाल कैसे करेगा? तो और संपत्ति के लिए भी काफ़ी बार बुजुर्गों को परेशान किया जाता है या फिर वो आर्थिक बोझ बढ़ जाते हैं उसके लिए भी आ, किया जाता है, या फिर जो विचारधाराओं का टकराव होता है उसके लिए भी हो जाता है। कुल मिला के जो बुजुर्गों के पतन का एक कारण आर्थिक कारण भी है, इकोनॉमिकल कारण भी है। तो अब ऐसी स्थिति में अगर आप ऐसा प्रावधान कर दें तो फिर जो, जो कह सकते हैं उस वसीयत का दुरुपयोग हो सकता है, वसीयत नकली बनाई जा सकती है, आजकल कुछ भी हो सकता है इंडिया में तो। इसके अलावा दूसरा ये भी है कि आज मैंने वसीयत बना दी और कल मेडिकल साइंस ने उन्नति कर दी कि उस स्थिति में भी, भी मैं कह कह सकते हैं कि आ, मैं रिकवरी कर सकता हूँ। तो फिर अगर मैंने लिख दिया कि कैंसर बीमारी होते ही मेरे जीवन रक्षक उपकरण हटा दिया जाए और कल को पता चले कि भाई जीवन रक्षक उपकरण तो मतलब सॉरी कैंसर बीमारी तो नॉर्मल बीमारी है और इसका इलाज आसानी से किया जा सकता है, तो फिर इसका आ, वो भी कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। तो यही इस जो न्यूज़ आर्टिकल में था। इसके अलावा अगले न्यूज़ आर्टिकल की बात करें तो नाथुला दारा दर्रा से संबंधित है। तो अभी क्या हुआ था कि भारत की जो रक्षा मंत्री हैं निर्मला सीतारमण, तो वो नाथुला जो दर्रा होता है वहाँ गई थी और उन्होंने चीनी सैनिकों को नमस्ते किया था और इसे ही नमस्ते डिप्लोमेसी है। इसके बाद भारत और चीन के जो संबंध हैं उसमें थोड़ा बहुत सुधार आया है। तो थोड़ा सा ये जान लेते हैं कि नाथुला दर्रा है क्या। नाथुला दर्रा सिक्किम में स्थित है और ये जो सिक्किम को तिब्बत, दक्षिणी तिब्बत में चुम्बी घाटी स्थित है, जो काफ़ी सुर्खियों में रही है अभी, उसको कनेक्ट करती है। और इसका इंपॉर्टेंस ये है कि जो प्राचीन रेशम मार्ग था या सिल्क रूट था, उसका ये हिस्सा थी। इसे उन्नीस सौ बासठ में जो भारत चीन युद्ध हुआ था, उसके बाद इसको बंद कर दिया गया था और हालाँकि 2006 में इसको वापस शुरू कर दिया गया। इसका इंपॉर्टेंस इस बात में है कि एक तो ये सिल्क रूट का हिस्सा है, दूसरा कई हिंदू व बौद्ध जो तीर्थ स्थल हैं उसके लिए से बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस नाथुला दर्रा का यूज करने के बाद उनकी जो कह सकते हैं दूरी है वो घट जाती है, ताकि जो तीर्थ यात्री हैं वो अपने जो जैसे कैलाश मानसरोवर यात्रा पे जाते हैं तो उनके लिए फ़ायदा हो जाता है। अब थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं चुम्बी घाटी। चुम्बी घाटी दक्षिणी तिब्बत में स्थित है और ये ट्राई जंक्शन जो भारत, भूटान और चीन का जो ट्राई जंक्शन बनता है, डोकलाम जो विवाद हुआ था, डोकलाम प्लेटू उसी के पास है। और यहाँ एक सिलीगुड़ी एरिया भी है जिसको लेकर हमने मैप से भी डिस्कस किया था। तो ये चुम्बी घाटी भी वहीं स्थित है, ट्राई जंक्शन पर स्थित है, तो ये हमें थोड़ा पता होना चाहिए। इसके अलावा अगली जो न्यूज़ है वो अभी एक विवाद चल रहा है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी व अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम के लेकर विवाद चल रहा है। जो यूजीसी है उन्होंने कहा कि इसमें जो हिंदू का नाम यूज किया जा रहा है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में और जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जो मुस्लिम का नाम यूज किया जा रहा है उसे हटा दिया जाए। इसको लेकर मतलब काफ़ी आलोचना की जाती है कि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है और दूसरा ये जो संस्थान है वो वित्त पोषित है, यानी कि सरकार है इनकी फंडिंग करती है और सरकार इनके लिए मैनेजमेंट के लिए पैसा उपलब्ध करा रही है। फिर भी इसको इनको अल्पसंख्यक दर्जा क्यों दिया जाता है? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को अल्पसंख्यक दर्जा प्राप्त है, जबकि अल्पसंख्यक जो दर्जा होता है वो किसी यूनिवर्सिटी को तब मिलता है तब जब उसकी स्थापना उसी समुदाय के लोगों के द्वारा अपने समुदाय के लोगों की शिक्षा के लिए की जाती है। अल्पसंख्यक दर्जे में काफ़ी आप कह सकते हैं फ़ायदा मिलता है। जैसे अनुच्छेद तीस के, के तहत आप ज़मीन अवाप्ति नहीं कर सकते, मुआवजा देकर ज़मीन अवाप्ति नहीं कर सकते, मार्केट रेट पे आप उसकी ज़मीन अवाप्ति कर सकते हैं। इसके अलावा जिसकी फिफ्टी परसेंट सीटें होती हैं वो उसी समुदाय के लिए आरक्षित होती हैं। तो ये अगर आप ये सुविधा भी ले रहे हो, सरकार से फंडिंग भी ले रहे हो, तो ये चीज़ गलत है। तो इसी को लेकर एक याचिका दायर की गई थी। तो ये थोड़ा सा अगर इंटरव्यू वगैरह में पूछ ले तो इसलिए से मैंने बताया। बाकी लॉन्ग टर्म में कोई काम नहीं, काम की न्यूज़ नहीं है, लेकिन एक जागरूक विद्यार्थी होने के नाते हमें ये पता होना चाहिए। तो इसी के साथ आज का डेली न्यूज़ एनालिसिस समाप्त होता है। इसको सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।